हेलो दोस्तों, मैं सौरभ आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel perfect mobile solution पर। दोस्तों मेरे पास ये जो हैंडसेट है वीवो ब्रांड का है, आप देख सकते हैं बैक साइड में नीचे की तरफ वीवो की ब्रांडिंग है और दोस्तों मॉडल नंबर है वीवो Y12s। ध्यान से सुनिए, मॉडल नंबर है वीवो Y12s। ओके, और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीवो Y12s का FRP bypass करने का तरीका, यानी कि Google account lock remove करने का सबसे ईजी, सबसे सटीक और बिल्कुल लेटेस्ट तरीका। तो दोस्तों अगर आप वीवो Y12s use कर रहे हैं और आपकी डिवाइस FRP lock है, यानी कि Google account lock है, तो मेरी इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे बैठे आप अपने वीवो Y12s का FRP lock यानी कि Google account lock remove कर पाएंगे। अब दोस्तों आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी डिवाइस FRP lock है, तो इसका एक छोटा सा ट्रिक इस वीडियो में मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। ऊपर की तरफ देखिए दोस्तों, कोने में ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एक छोटा सा लॉकर बना हुआ है और ये लॉकर है यानी कि आपकी डिवाइस FRP lock है। अगर यहाँ ऐसा कोई लॉकर नहीं होता तो आपकी डिवाइस FRP lock नहीं होती। लेकिन चलिए दोस्तों मैं आपको पूरी तरह कंफर्म कर देता हूँ कि मेरे पास ये जो डिवाइस है वीवो Y12s, ये Google account lock है यानी कि FRP lock है। तो इसके लिए मैं सिंपल यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करूँगा, यहाँ से मैं नेक्स्ट करूँगा, एग्री करूँगा, ओके। और यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पे नेक्स्ट का कोई भी ऑप्शन नहीं है। ओके, तो हमें करना क्या होगा दोस्तों, हमें यहाँ अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करना होगा क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना ज़रूरी है। तो यहाँ जल्दी से मैं अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूँ। अब ये देखिए दोस्तों, डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई और आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है। अब कुछ सेकंड वेट करिए दोस्तों, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है ये Google account lock है यानी कि FRP lock है। और ये देखिए दोस्तों, फाइनली आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस FRP lock होती है यानी कि Google account lock होती है। ओके, अब यहाँ दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे तो डिवाइस का FRP bypass करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन वेरीफाई पैटर्न, यानी कि आपको ये पैटर्न वेरीफाई करना होगा। अगर आपको ये पैटर्न पता है तो आप सिंपल ये पैटर्न यहाँ पे ड्रा करें, आपकी डिवाइस बहुत आसानी से unlock हो जाएगी। लेकिन दोस्तों हमें यहाँ ये पैटर्न नहीं मालूम है। ओके, दूसरी चीज़ दोस्तों कि इस पैटर्न की जगह पे यहाँ पिन भी हो सकता है, पासवर्ड भी हो सकता है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने अपनी डिवाइस में सिक्योरिटी के तौर पे क्या डाल रखा है। ओके, तो चूंकि यहाँ पैटर्न का ऑप्शन है और ये पैटर्न हमें पता नहीं है। ओके, मैं सेकंड ऑप्शन की बात करता हूँ। सेकंड ऑप्शन नीचे की तरफ देखिए, use my Google account instead. Okay, मैं सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। अब कुछ सेकंड वेट करिए, यहाँ पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट। ये देखिए वेरीफाई योर अकाउंट। यहाँ पे फाइनली आपको डिवाइस का FRP bypass करने के लिए डिवाइस का गूगल अकाउंट वेरीफाई करना होगा।
अगर आपको डिवाइस का गूगल अकाउंट मालूम है तो आप सिंपल ईमेल और फ़ोन में एंटर करें, यहाँ से नेक्स्ट कर दें, आपकी डिवाइस बहुत आसानी से unlock हो जाएगी। लेकिन यहाँ दोस्तों फाइनली हमें डिवाइस का गूगल अकाउंट भी नहीं मालूम है, यानी कि हमारे पास ये जो डिवाइस है vivo Y12s, ये पूरी तरह से Google account lock है। वीडियो को ध्यान से देख लीजिए, मैं बिल्कुल लेटेस्ट तरीका बताने वाला हूँ और मेरी इस वीडियो को देखने के बाद बहुत आसानी से आप vivo Y12s का frp lock यानी कि Google account lock remove कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आपको vivo Y12s का frp lock remove करना है। ओके, तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको यहाँ से बैक जाना है कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां आपने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था आप उस पेज पे बैक जाएंगे। ठीक है, तो बैक जाने के लिए यहाँ पे देखिए बैक का ऑप्शन है, तो आप आराम से जाइएगा एक एक पॉइंट करके। ठीक है, और ये देखिए कनेक्ट टू वाईफाई, इस पेज पे हम आ गए। यहाँ अगर आप क्लिक करेंगे सी ऑल वाईफाई नेटवर्क पे, तो ये देखिए यहाँ हमने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था। ओके, और अब देखिए आपको करना क्या है, अब सिंपली आपको क्लिक करना है ऐड न्यू नेटवर्क पे। ओके, जैसे ही ऐड न्यू नेटवर्क पे क्लिक करेंगे तो आपके डिवाइस का कीबोर्ड ओपन हो जाएगा। ठीक है, कीबोर्ड में ऊपर की तरफ देखिए यहाँ पे एक माइक है, इसे बोलते हैं गूगल माइक। तो आप सिंपल इस पर क्लिक करें और जैसे ही इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो ये इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, ये न्यू ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। ओके, आपको करना क्या है, इस ऑप्शन को कैंसिल कर देना है। तो कैंसिल करने के लिए यहाँ पे देखिए डिनाई का ऑप्शन है, आप सिंपल डिनाई पे क्लिक करें, कैंसिल हो गया। फिर से डिवाइस का कीबोर्ड ओपन हो गया। फिर से आपको माइक पे क्लिक करना है, तो ये रहा माइक, हम फिर से माइक पे क्लिक करेंगे और जैसे ही माइक पे क्लिक करेंगे सेम ऑप्शन फिर से आ जाएगा। फिर से आपको इस ऑप्शन को कैंसिल कर देना है, तो हम यहाँ से डिनाई कर देते हैं। दो बार हमने माइक पे क्लिक किया, आपको तीन बार माइक पे क्लिक करना है। ओके, और जब तीसरी बार क्लिक करेंगे तो यहाँ देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे एक मैसेज आ जाएगा जी बोर्ड और एक ब्लू कलर का अलाउ लिखा रहेगा। तो जैसे ही अलाउ लिख के आए ना, आपको सिंपल अलाउ पे क्लिक कर देना है। दो बार तो हम क्लिक कर चुके हैं, अब तीसरी बार हम माइक पे क्लिक करते हैं। ये रहा माइक, हम फिर से माइक पे क्लिक करते हैं और ये देखिए ये ऑप्शन आ गया, यहाँ पे लिखा अलाउ, आप सिंपल अलाउ पे क्लिक करते हैं। ओके, तो इससे होगा क्या दोस्तों, जी बोर्ड का ऐप इन्फो ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं जी बोर्ड ऐप इन्फो। ओके, और अब देखिए आपको करना क्या है, नीचे आइए तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है परमिशंस का, ये रहा परमिशंस, आप सिंपल इस पर क्लिक करें। ओके, परमिशंस पे क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ देखिए एक छोटा सा सर्च बॉक्स है, आप सिंपल इस सर्च बॉक्स पे क्लिक करें। ओके, तो इससे देखिए होगा क्या दोस्तों, ये देखिए आपके डिवाइस का कीबोर्ड फिर से ओपन हो जाएगा। ऊपर की तरफ लिखा है सर्च सेटिंग। ओके, आपको सर्च सेटिंग में सिंपली टाइप करना है apps, A double P S. Okay, आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं तो बिल्कुल सेम टू सेम टाइप करिए ऐप्स। तो यहाँ पे हम टाइप करते हैं A double P S. Okay, apps मैंने टाइप किया। जैसे ही ऐप्स टाइप करेंगे तो ये सारे रिजल्ट आपके सामने आ जाएंगे। आपको सिंपली क्लिक करना है दोस्तों डिफॉल्ट ऐप्स पे। ये रहा डिफॉल्ट ऐप्स, तो आप सिंपल इस पे क्लिक करें।
ओके, उसके बाद आपको क्लिक करना है दोस्तों बिल्कुल ऊपर की तरफ ऐप इन्फो पे, तो आप इस पर क्लिक करें। ओके, जैसे ही आप ऐप इन्फो पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में जो भी बाई डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशंस हैं इन सारे एप्लीकेशंस की लिस्ट आपके सामने बिल्कुल शो हो जाएगी। ओके, और अब देखिए आपको करना क्या है, बिल्कुल नीचे आ जाना है, बिल्कुल नीचे, बिल्कुल नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन आपको मिलता है यूट्यूब। ये रहा यूट्यूब, आप सिंपल यूट्यूब पे क्लिक करें। ओके, यूट्यूब पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सिंपली क्लिक करना है बिल्कुल ऊपर की तरफ नोटिफिकेशंस है, आप नोटिफिकेशंस पे क्लिक करें। ओके, और उसके बाद अब आपको क्लिक करना है additional setting in the app पे, आप इस पे क्लिक करें और कुछ सेकंड वेट करें तो ये इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब आपको क्लिक करना है अबाउट पे, तो आप अबाउट पे क्लिक करें। ओके, और अब आपको क्लिक करना है दोस्तों यूट्यूब टर्म आप सर्विस पे, ये रहा, आप सिंपल इस पर क्लिक करें। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने दो ब्राउजर यहाँ पे शो करेगा। ये ऊपर वाला डिफ़ॉल्ट ब्राउजर है और ये क्रोम ब्राउजर आपको पता होगा। इन दोनों ब्राउजर में से आप कोई भी ब्राउजर चूज कर सकते हैं, कोई भी टर्म कंडीशन नहीं, आप जो ब्राउजर चाहें वो ब्राउजर इसमें से चूज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मैं सिंपल ये ऊपर वाला ही ब्राउजर, ये जो डिफ़ॉल्ट ब्राउजर है इसे ही चूज कर लेता हूँ और यहाँ से मैं ऑलवेज कर दूंगा। ठीक है, यहाँ इस बॉक्स को चेक करेंगे और एग्री कर देंगे। ये जो वीवो ब्राउजर है वो पूरी तरह से ओपन हो गया। ओके, और अब आपको करना क्या दोस्तों, अब ऊपर का जो एरिया होता है उसे बोलते हैं एड्रेस बॉक्स, आपको पता होगा। आप सिंपल इस एड्रेस बॉक्स पे क्लिक करिए। ओके, और यहाँ पे सिंपली आपको टाइप करना है दोस्तों FRP फाइल। आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं, बिल्कुल सेम टू सेम टाइप करिए FRP फाइल। ओके, मैंने FRP फाइल टाइप किया और उसके बाद यहाँ से सिंपली हम एंटर कर देंगे। कुछ सेकंड वेट करिए तो ये रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। हमने लिखा FRP फाइल और सर्च किया तो ये रिजल्ट आपके सामने आ गया। आपको सिंपली क्लिक करना है फर्स्ट वाली वेबसाइट पे, ये जो F R P file dot com आपको दिख रहा है, आपको सिंपल इस पर क्लिक कर देना है। तो अभी देखिएगा FRP फाइल की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ये देखिए FRP फाइल की वेबसाइट ओपन हो गई। अब थोड़ा सा नीचे आइए तो यहाँ देखिए बहुत सारे एप्लीकेशंस आपको देखने को मिल रहे हैं। ओके, ये देखिए बहुत सारे एप्लीकेशंस की लिस्ट यहाँ पे है। आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे एक एप्लीकेशन आपको मिलता है ओपन सेटिंग ऐप। ये रहा ओपन सेटिंग ऐप, आप सिंपल इस पर क्लिक कर दें। अलाउ डोंट अलाउ, आपको अलाउ कर देना है। तो इससे होगा क्या दोस्तों, यहाँ आपके डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो जाएगी। ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो गई। नीचे की तरफ आप मॉडल नंबर देख सकते हैं VIVO Y12s। ओके, और अब आपको करना क्या दोस्तों, नीचे की तरफ एक ऑप्शन आपको मिलता है शॉर्टकट्स एंड एसेसिबिलिटी का, ये रहा, आप सिंपल इस पर क्लिक कर दें। ओके, और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है ईजी टच करके, ये रहा ईजी टच, आप इस पर क्लिक करें। अब यहाँ देखिए ईजी टच हमारा ऑफ है, आपको इसे ऑन करना है, तो इसे आप यहाँ से ऑन कर दें। ओके, तो जैसे ही ऑन करेंगे तो यहाँ देखिए एक न्यू सिंबल आपको देखने को मिल रहा है, इसे बोलते हैं इजी टच। ये देखिए, ओके, आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ आपने डिवाइस का इजी टच ऑन कर दिया। ओके, अब आपको सिंपली क्लिक करना है कस्टमाइज मेन्यू पे, आप इस पर क्लिक करें और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है क्लिक टू ऐड, ये रहा क्लिक टू ऐड, आप सिंपल इस पर क्लिक कर दें।
ओके, जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए बहुत सारे एप्लीकेशन की लिस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। ये देखिए बहुत सारे एप्लीकेशन की लिस्ट यहाँ पे देखने को मिल रही है। ओके, आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन ऐड करना है, कौन सा वो मैं बता देता हूँ। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे वो एप्लीकेशन आपको मिलेगा, इजी शेयर करके है। ये देखिए इजी शेयर, इसे आपको ऐड करना है। ओके, तो आप सिंपल इजी शेयर पे क्लिक कर दें और ये देखिए यहाँ पे ऐड हो गया। ये यहाँ पे तो ऐड हो गया, ये, ये जो इजी टच है इसमें भी ऐड हो जाएगा। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ये देखिए इजी शेयर इसमें ऐड हो गया। ओके, अब आपको करना क्या, सिंपली इजी शेयर को ओपन करना है। तो ओपन करने के लिए सिंपल आप इजी शेयर पे क्लिक करें और फाइनली यहाँ पे देखेंगे आप कि इजी शेयर जो एप्लीकेशन है ये ओपन हो जाएगा। इजी शेयर एप्लीकेशन के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। Easy share application just like SHAREit, मतलब कि जैसे शेयरइट का यूज़ करके आप डिवाइस का डेटा सेंड करते हैं, रिसीव करते हैं, सेम बिल्कुल इजी शेयर भी है। ओके, मैं इसे सेटअप कर लेता हूँ। ये जो बॉक्स है इस बॉक्स को चेक करेंगे, यहाँ से हम एग्री कर देंगे। ओके, ये इंटरफेस आएगा, आपको ऐसे स्लाइड करना है। ओके, और फाइनली आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। ओके, ये इजी शेयर पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। ओके, और अब करना क्या है दोस्तों, इस डिवाइस को आपको साइड में करना है। ओके, क्योंकि इस डिवाइस का वर्क फिनिश हो गया। अब आपके पास होनी चाहिए कोई दूसरी एंड्रॉयड डिवाइस, किसी भी ब्रांड की कोई दूसरी डिवाइस हो, आपके पास दूसरी एंड्रॉयड डिवाइस होनी चाहिए। ठीक है, तो मैं फिलहाल के लिए इसे साइड करता हूँ। ओके, और ये मेरे पास एक डिवाइस है, कोई भी डिवाइस हो, किसी भी ब्रांड की हो, एंड्रॉयड डिवाइस होनी चाहिए। और आपको करना क्या है दोस्तों, सेम एप्लीकेशन, ये जो इजी शेयर आप देख रहे हैं, सेम एप्लीकेशन इस डिवाइस में आपको इंस्टॉल करना है। ओके, तो मैं करूंगा क्या, पहले प्ले स्टोर ओपन करूंगा। तो ये रहा प्ले स्टोर, हम सिंपल प्ले स्टोर पे क्लिक करेंगे। ओके, और हमें सिंपली यहाँ पे डाउनलोड करना है इजी शेयर। तो ये रहा सर्च बॉक्स, हम सिंपल इस सर्च बॉक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको टाइप करना है इजी शेयर। ये रहा इजी शेयर। ओके, जैसे ही इजी शेयर यहाँ पे टाइप करेंगे और सर्च करेंगे तो ये देखिए ये एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है, easy share ultra fast Vivo communication. Okay, आपको इसे इंस्टॉल कर देना है। तो याद रहे दोस्तों, सबसे पहला एप्लीकेशन आपको इजी शेयर इस डिवाइस में इंस्टॉल करना है। ओके, ये इंस्टॉल हो रहा है। एक दूसरा एप्लीकेशन भी आपको इंस्टॉल करना है, वो कौन सा है मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए फिर से आप सर्च बॉक्स पे क्लिक करें, ओके, और इसे डिलीट करते हैं। यहाँ पे दूसरा एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है दोस्तों, क्विक शॉर्टकट मेकर। ओके, आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं, तो बिल्कुल सेम टू सेम टाइप करिए क्विक शॉर्टकट। ये देखिए दोस्तों, ये जो येलो कलर का आपको दिख रहा है क्विक शॉर्टकट मेकर, ये एप्लीकेशन आपको इसमें इंस्टॉल करना है। ठीक है, तो आप सिंपल इस पर क्लिक करें और यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन है, आप इंस्टॉल कर दें। तो दो एप्लीकेशन आपको किसी दूसरे डिवाइस में इंस्टॉल करना है, इजी शेयर और क्विक शॉर्टकट मेकर। ये दोनों एप्लीकेशन इस डिवाइस में इंस्टॉल हो चुके हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इजी शेयर और क्विक शॉर्टकट मेकर इस डिवाइस में कंप्लीटली इंस्टॉल हो चुके हैं। ठीक है, आपको करना क्या है, सबसे पहले इजी शेयर ओपन करना है। ठीक है, तो ये रहा इजी शेयर, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, बिल्कुल सेम इंटरफेस आपको आ रहा है। इस बॉक्स को आपको चेक करना है और फाइनली यहाँ से एग्री कर देना है।
ओके, इसे आप ऐसे स्लाइड कर देंगे और यहाँ से फाइनली आप स्टार्ट कर देंगे। ये देखिए बिल्कुल सेम टू सेम जैसा हमने ये वीवो वाली डिवाइस में देखा था, बिल्कुल सेम टू सेम इंटरफेस इस एप्लीकेशन का देखने को मिल रहा है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, अब सिंपली आपको क्लिक करना है फ़ोन क्लोन पे। आप इस पर क्लिक करें। ओके, यहाँ पे दो ऑप्शन आपको आएगा, ओल्ड फ़ोन न्यू फ़ोन। आपको सिंपली करना क्या है दोस्तों, ओल्ड फ़ोन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो ओल्ड फ़ोन पे क्लिक करिए। ओके, जैसे ही ओल्ड फ़ोन पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देखिए क्यू आर कोड आ जाएगा। ओके, अब इस डिवाइस को मैं साइड में करता हूँ, ये डिवाइस, ये जो हमारी वीवो की डिवाइस है, इसकी बात बताता हूँ कि आपको आगे करना क्या है, ठीक है। अब ये जो डिवाइस है वीवो की डिवाइस, यहाँ पे फ़ोन क्लोन का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करें। ओके, यहाँ पे ओल्ड फ़ोन न्यू फ़ोन, आपको सिंपल न्यू फ़ोन पे क्लिक करना है। ओके, और ये देखिए एंड्रॉयड आईफोन, आपको सिंपली करना क्या है दोस्तों, यहाँ से आपको एंड्रॉयड सेलेक्ट करना है, क्योंकि आपकी डिवाइस एंड्रॉयड है तो आप एंड्रॉयड ही तो सेलेक्ट करेंगे ना। यहाँ से ओके गॉट इट कर देंगे। जो भी परमिशंस आते हैं दोस्तों, मैंने पहले भी बताया कि आपको उसे अलाउ कर देना है, तो आप सिंपल यहाँ पे अलाउ कर दें। ओके, और ये देखिए क्यू आर कोड स्कैनर जो होता है, ये स्कैनर आपका ओपन हो गया, ठीक है। आपको करना क्या है, ये जो क्यू आर कोड है आपको इस स्कैनर से स्कैन करना है, ठीक है। तो मैं स्कैन कर लेता हूं। ओके, स्कैन हो गया। और अब देखिएगा ये जो डिवाइस है, इस डिवाइस का सारा डेटा इस डिवाइस में सेंड होगा, ठीक है। यहां से आपको कैंसिल सेटिंग, सेटिंग पे क्लिक करना है। ओके, और यहाँ से इजी शेयर अलाउड नहीं है, आपको इसे अलाउ करना है, तो आप इस पर क्लिक करिए। यहाँ से ऑफ है, आपको इसे ऑन करना है। उसके बाद बैक जाइए, बैक जाइए। ओके, यहाँ से ओके गॉट इट कर दीजिए, ठीक है। परमिशंस जो भी आएंगे, मैंने आपको पहले भी बता दिया कि आपको सिंपली उसे अलाउ कर देना, ठीक है। तो आप यहाँ से अलाउ कर दीजिए, अलाउ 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 करिए। जो भी परमिशंस आते हैं आपको अलाउ कर देना, ठीक है। और फाइनली दोस्तों ये देखिए इतना सारा डेटा है जो कि इस डिवाइस में सेंड होगा, ये देखिए। ओके, लेकिन आपको करना क्या है, ये सारा चेक है, आपको सिर्फ एप्लीकेशन वाला चेक करके रखना है, बाकी सारे को अनचेक कर देना है, ठीक है। तो आप सिंपली बाकी सारे को जो भी हैं, क्योंकि बाकी हमारे काम की कोई चीज़ नहीं है, हमारे काम की चीज़ सिर्फ एप्लीकेशन है। ये रहा एप्लीकेशंस। ओके, और एप्लीकेशंस में भी देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन हैं, इनमें से हमें कुछ ही एप्लीकेशन सेंड करना है, ठीक है। तो इसके लिए हम सिंपल एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे और ये देखिए बहुत सारे एप्लीकेशन हैं, इन सारे को हम ऊपर से अनचेक कर देंगे। ये सारे सेलेक्ट ऑल थे, हमने सारे को सेलेक्ट था, सारे को हटा दिया, ठीक है। आपको सिर्फ क्विक शॉर्टकट मेकर वाले एप्लीकेशन को इस डिवाइस में सेंड करना है। ओके, तो आप सिंपल इसे चेक करिए। ओके, और यहाँ से ओके गॉट इट कर दीजिए। यहाँ स्टार्ट फोन क्लोन का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करिए, ठीक है। और ये देखिए ये एप्लीकेशन जो है इस डिवाइस में सेंड हो जाएगा। यहाँ देखिए ओके गॉट इट आ रहा है, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। परमिशंस जो भी आएंगे मैंने आपको बताया कि आपको सिंपली अलाउ कर देना है, तो ये एप्लीकेशन इस डिवाइस में सेंड हो जाएगा।
ये देखिए सेंड हो गया, इस डिवाइस में सेंड हो गया और यहाँ पे ये मार्क बन गया, मतलब कि इस डिवाइस में सेंड हो गया। देखिए यहाँ पे भी मार्क हो गया, मतलब यहाँ रिसीव हो गया, यहाँ से मैंने सेंड किया, इस डिवाइस में रिसीव हो गया। ओके, अब इस डिवाइस का वर्क पूरी तरह से फिनिश हो गया। अब मैं करूंगा क्या दोस्तों, इस डिवाइस को साइड में कर दूंगा क्योंकि इस डिवाइस का वर्क पूरी तरह से फिनिश हो गया। ओके, और अब देखिए इस डिवाइस में आपको करना क्या है। हमने एक एप्लीकेशन सेंड किया था quick shortcut maker easy share का यूज करके। यहाँ देखिए ऊपर की तरफ एक वॉच बनी हुई है ना, आप सिंपल इस वॉच पे क्लिक करिए और यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन हमने सेंड किया, इसलिए यहाँ पे एप्लीकेशन लिख के आ रहा है। ठीक है, आप सिंपल एप्लीकेशन पे क्लिक करिए और ये देखिए क्विक शॉर्टकट मेकर हमने सेंड किया था जो कि सक्सेसफुली इस डिवाइस में सेंड हो चुका है। ठीक है, आपको इसे ओपन कर लेना है, यहाँ ओपन का ऑप्शन है, आप ओपन कर लें। ये देखिए फाइनली क्विक शॉर्टकट मेकर हमारे डिवाइस में ओपन हो गया। यहाँ से आप ओके कर लें। ये इंटरफेस आपको देखने को मिलता है क्विक शॉर्टकट मेकर का। ओके, अब आपको करना क्या दोस्तों, ऊपर की तरफ लिखा इनपुट कीवर्ड टू फिल्टर, आप सिंपली इस पर क्लिक करें। ओके, आपके डिवाइस का कीबोर्ड ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे टाइप करना है दोस्तों फैक्ट्री स्पेस टेस्ट। आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं तो बिल्कुल सेम टाइप करिएगा, factory space test, F A C T O R Y space T E S T. ये देखिए मैंने फैक्ट्री टेस्ट टाइप किया तो यहाँ पे फैक्ट्री टेस्ट ब्लू कलर का आ गया। ओके, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए बहुत सारे फैक्ट्री टेस्ट आपको देखने को मिल रहे हैं। ओके, आपको करना क्या दोस्तों, ऊपर से थर्ड वाला, ध्यान से सुनिए, ऊपर से थर्ड, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, यहाँ पे छोटा सा लिखा है फैक्ट्री टेस्ट और नीचे की तरफ छोटा सा लिखा है इंजीनियरिंग टेस्ट। आपको सिंपल थर्ड वाले पे क्लिक करना है। ओके, उसके बाद ये देखिए यहाँ पे ट्राई लिखा है और ये टेक्स्ट है, आपको सिंपल इस टेक्स्ट पे क्लिक कर देना है तो ये इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। ओके, और अब आपको करना क्या है, ऊपर की तरफ देखिए इंजीनियरिंग टेस्ट वन है, इंजीनियरिंग टेस्ट टू है और ये जो लास्ट वाला है इंजीनियरिंग टेस्ट थ्री। आपको बिल्कुल लास्ट वाले पे क्लिक करना है तो आप इस पर क्लिक करिए। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। आपको सिंपली क्लिक करना है बिल्कुल ऊपर वाले ऑप्शन पे, यानी कि बैक टू होम पे। तो आप सिंपल बैक टू होम पे क्लिक करिए। जैसे ही आप बैक टू होम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, चाइनीज और इंग्लिश। हमारे लिए जो कंफर्टेबल लैंग्वेज है वो है इंग्लिश, तो हमें सिंपल इंग्लिश पे क्लिक करना होगा। और जैसे ही आप इंग्लिश पे क्लिक करेंगे दोस्तों, आपकी डिवाइस vivo Y12s का FRP पूरी तरह से bypass हो जाएगा। तो चलिए हम सिंपल इंग्लिश पे क्लिक करते हैं और ये देखिए जैसे ही मैंने इंग्लिश लैंग्वेज पे क्लिक किया, फाइनली हमारी डिवाइस vivo Y12s का Google account lock यानी कि FRP lock पूरी तरह से डिसेबल हो गया। डिवाइस हमारी पूरी तरह से unlock हो गई। ये देखिए डिवाइस फाइनली हमारी पूरी तरह से unlock हो चुकी है दोस्तों। डिवाइस का जो FRP lock वाला प्रॉब्लम था वो पूरी तरह से डीएक्टिवेट हो गया, डिवाइस पूरी तरह से unlock हो गई। दोस्तों ये ट्रिक आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों? मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी। एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ दोस्तों आप मुझे सपोर्ट करिए। मुझे सपोर्ट करने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करिए, बगल में जो बेल आइकन उसे प्रेस करिए ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.